मद्रप्रदेश में हुए सियासी उलट फेर ने बीजेपी को नई उर्जा दे दी है और अब MP में जो राजनीतिक घमासान बचा है वो महराश्टक पहुँच सकता है जिसे से उधव ठाकने की कुर्सी पर भी खतरा मंदराने लगा है MP में सिंधिया के कॉंग्रेस को बाय बाय बोलने के बाद कॉंग्रेस में बरी तूट दिख रही है 22 विधायकों ने इस्तिफा दे दिया है और अब वे बीजेपी का दामन ठाम सकते हैं MP के बाद अब महाराष्ट बीजेपी नेताओं में नया उत्साह पैता हो गया है वहीं कॉंग्रेस खेमे में निराशा छाई हुई है बीजेपी को लगता है कि जल्द ही उसके अच्छे दिन आने वाले हैं वहीं कॉंग्रेस को लगता है कि मध्यप्रदेश की राजनिती का असर महाराष्ट पर नहीं परेगा महागारी सरकार सुरक्षित है लेकिन एमपी की तरह महाराष्ट कॉंग्रेस में भी गुटबाजी चरम पर है महाराष्ट की महाविकास अगारी सरकार में भले ही कॉंग्रेस शामिल हो लेकिन कॉंग्रेस के कई सारे विधायक अपनी सरकार से खुश नहीं है पुर्व मुखमंत्री व कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता पिर्थवी राज चोहान कई बार ठाकरे सरकार के खिलाफ मुखर होकर बोलते नजर आए शुकरवार को अपनी सरकार के बजट पर पिर्थवी राज चोहान ने आगया कर सवाल किया कि बजट में रोजगार बढ़ाने के लिए क्या किया गया है इसके अलाबा कॉंग्रेस के कई विधायक भी नाराज बताय जा रहे हैं जिन्हें मंत्री पद नहीं मिला है दूसरी तरफ महराष्ट की उद्धव सरकार में तीन दल शामिल है जिनकी अलग-अलग विचारधारा है और तीनों को एक ब्लेटफॉर्म पर लाने में एंसीपी प्रमुख शरद पवार की बड़ी भुमिका थी लेकिन शिवसेना को पुर्म की मंत्री देविंद्र फड़नविस से अलरजी है शरद पवार को इस बात का डर है कि बीजेपी कहीं फड़नविस को राज की राजनीती से अलग न कर दे इसे से एक बार फिर शिवसेना और बीजेपी करीब आ सकते हैं और इसी से ही एंसीपी शिवसेना कॉंग्रेस सरकार को खत्रा पैदा हो जाएगा इसके अलावा बीजेपी की नजर कॉंग्रेस और शिवसेना के नाराज विधायकों को अपने पाले में लाने की है ऐसे में 15 से 30 विधायकों को बीजेपी को सेट करना है और MP की तरह महराष्ट में भी बाजी पलड सकती है Bureau Report, OMH News